मेरे प्यारे देश वाचियों नमस्कार आम तोर पर यह समय कुछ सबका होता है जगह जगह मेले लगते हैं धार्मी पुजापाथ होते हैं कोरोना के संकेटकाल में लोगों में उमंग तो है उत्सा भी है लेकिन हम सब को मन को छू जाये वैसा अनुशाशन भी है बहुत एक रूप में देखा जाए तो नागरिकों में दाईत्व का एहसास भी है लोग अपना ध्यान रखते हुए दूसरों का ध्यान रखते हुए अपने रोजमरा के काम भी कर रहे हैं देश में हो रहे हर आयोजन में जिस तरह का सहियम और साथगी इस बार देखी जा रही है वो अभूतपुर्वा है गनेशोचों भी कहीं ऑनलाइन मनाये जा रहा है तो ज़्यादातर जगहों पर इस बार इको फ्रेंडी गनेश्ची की प्रतिमा स्थापित की गई है साथियों हम बहुत बारी के सगर देखेंगे तो एक बात अवश्या हमारे ध्यान में आएगी हमारे पर्व और परियावरण इन दोनों के बीच एक बहुत घहरा नाता रहा है जहां एक और हमारे पर्वों में परियावरण और प्रकूति के साथ सहज जीवन का संदेश छिपा होता है तो दूसरी और कई सारे पर्व प्रकूति की रक्षा के लिए ही मनाई जाते हैं जैसे बिहार के पस्चिमी चमपारण में सदियों से थारू आदिवासी समाज के लोग साथ घंटे के लोगडाउन या उनके ही शब्दों में कहें तो साथ घंटे के बरना का पालन करते हैं प्रकूति की रक्षा के लिए बरना को हो थारू समाज ने अपने परंपरा का हिस्सा बना लिया है और सदियों से बनाया है इस दोरान न कोई गाउ में आता है नहीं कोई अपने घरों से बाहर निकलता है अलोग मानते हैं कि अगर वो बाहर निकले या कोई बाहर से आया तो उनके आने जाने से लोगों की रोजमरा की गतिविद्यों से नय पैर पॉधों को नुक्षान हो सकता है बर्वना की शुरुवात में भव्य तरीके से हमारे आदिवासी भायवेन पूजापाट करते हैं और उसकी समाप्ति पर आदिवासी परंपरा के गीत, संगीत, नुत्य जम करके उसके कारकम भी होते हैं साथियों, इन दिनों कोनम का पर्व भी धुम धाम से मनाये जा रहा है, ये पर्व चिनगम महिने में आता है, इस दोरान लोग कुछ नया खरीते हैं, अपने घरों को सजाते हैं, पुकलम बनाते हैं, कोनम साध्या का आनन लेते हैं, तरह तरह के खेल और प्रतियोगीताय भी होती हैं, ओनम की धूंतों आज दूर सुदूर विदेशों तक पहुंची हुई है, अमेरिका हो, यूरप हो, या खाड़ी देशों, ओनम का उल्लास आपको हर कहीं मिल जाएगा, ओनम एक इंटरनेशनल फेस्टिवल बनता जा रहा है, साथियों, ओनम हमारी कृसी से सक्ति से ही तो हमारा जीवन हमारा समाच चलता है, हमारे पर्व किसानों के परिसम से ही रंग बिरंगे बनते हैं, हमारे अनदाता को, किसानों की जीवन दाइनी शक्ति को बेदों में भी भावत गवरवपन रुप से नमन किया गया है, रगवेद में मंत्र है, अन्ना नाम अर्थात अन्रदाता को नमन है किसान को नमन है हमारे किसानों ने कोरोना के इस कठीन परिस्थितियों में भी अपनी ताकत को साबित किया है हमारे देश में इस बार खरिक की फसल की बुवाई पिछले साल के मुकाबले 7 प्रतिशत ज्यादा हुई है धान की रुपाई इस बार लगबग 10 प्रतिशत दाले लगबग 5 प्रतिशत मोटे अनाच कोर्स सिरियल्स लगबग 3 प्रतिशत ओईल सीट्स लगबग 13 प्रतिशत कपास लगबग 3 प्रतिशत ज्यादा बोई गई हैं मैं इसके लिए देश के किसानों को बधाई देता हूँ, उनके परिश्रम को नमन करता हूँ मेरे प्यारे देश वास्यों, कोरोना के इस कालखंड में देश कई मोर्चों पर एक साथ लड़ रहा है लेकिन इसके साथ साथ कई बार मन में ये भी सवार आता रहा कि इतने नंबे समय तक घरों में रहने के कारण मेरे छोटे-छोटे बालमित्रों का समय कैसे बित्ता होगा और इसी से मैंने गांदेनगर की चिल्डेन उनिवर्सिटी जो दुन्या में एक अलग तरह का प्रयोग है भारत सरकार के महिला और भालविकास मंत्राले, शिक्षा मंत्राले, सुक्ष्व लगू और मध्यमुद्योग मंत्राले इन सभी के साथ मिलकर हम बच्चों के लिए क्या कर सकते हैं इस पर मंत्राल किया, चिंतन किया मेरे लिए ये बहुत सुखत था, लापकारी भी था, क्योंकि एक प्रकार से इन मेरे लिए भी कुछ नया जानने का, नया सिखने का अवसर बन गया साथियों, हमारी चिंतन का विशे था, खिलोने और विशेश कर भारतिये खिलोने हमने इस बात पर मंधन किया, कि भारत के बच्चों को नए नए टॉइस कैसे मिले, भारत टॉइ प्रोडक्शन का बहुत बड़ा हब कैसे बने वैसे मैं मन की बात सुन रहें बच्चों के माता पिता से, शमा मागता हूँ क्योंकि हो सकता है, उन्हें अब ये मन की बात सुनने के बाद, खिलोनों की नई-नई डिमान सुनने का, शायद एक नया काम सामने आ जाएगा साथियों, खिलोने जहां एक्टिविटी को बढ़ाने वाले होते हैं, तो खिलोने हमारी आकांग्शाओं को भी उड़ान देते हैं, खिलोने किवल मन ही नहीं बहलाते, खिलोने मन बनाते भी हैं और मकसद गढ़ते भी हैं मैंने कहीं पढ़ा कि खिलोनों के सबन्द में गुरुदेव रविद्रना टेगोर ने कहा था कि बेश टॉय वो होता है जो इनकम्प्लीट हो, ऐसा खिलोना जो अधूरा हो और बच्चे मिलकर खेल खेल में उसे पुरा करें गुरुदेव रविद्रने कहा था कि जब वो छोटे थे तो खुद की कलपना से घर में मिलने वाले सामानों से ही अपने दोस्तों के साथ अपने खिलोने और खेल बनाया करते थे लेकिन एक दिन बच्चपन के उन मौज मस्ति भरे पलों में बड़ों का दखल हो गया हुआ ये था कि उनका एक साथी एक बड़ा और सुन्दर सा विदेशी खिलोना लेकर आ गया खिलोनों को लेकर इतराते हुए अब सब साथी का ध्यान खेल से ज़्यादा खिलोने पर रह गया हर किसी के आकरशन का केंदरा खेलने रहा खिलोना बन गया जो बच्चा कल तक सबके साथ खेलता था गुल मिल जाता था खेल में डूब जाता था वो अब दूर रहने लगा, एक तरह से बाकी बच्चों से भेद का भाव उसके मन में बैट गया महिंगी खिलोने में बनाने के लिए भी कुछ नहीं था, सिखने के लिए भी कुछ नहीं था यानि कि एक आकर्शक खिलोने ने एक उत्कुरुष्ट बच्चे को कहीं दबा दिया, छिपा दिया, मुर्जा दिया इस खिलोने ने धन का, संपती का, जरा बड़पन का प्रदर्शन कर लिया लेकिन उस बच्चे की क्रियेटिव स्पिरिट को बढ़ने और समरने से रोक दिया खिलोना तो आ गया, पर खेल खत्म हो गया, और बच्चे का खिलना भी खो गया इसलिए गुरुदेव कहते थे, कि खिलोने ऐसे होने चाहिए, जो बच्चे के बच्चपन को बाहर राएं, उसकी क्रियेटिविटी को सामने लाएं बच्चों के जीवन के अलगरत पहलू पर खिलोनों का जो प्रभाव है, इस पर राष्टिय शिक्षा निती में भी बहुत ध्यान दिया गया है खेल-खेल में सीखना, खिलोने बनाना सीखना, खिलोने जहां बनते हैं, वहाँ के विज़िट करना इन सब को करिकुलों का हिस्सा बनाया गया है साथ्यों, हमारे देश में लोकल खिलोनों की बहुत समृद्ध परंपरा रही है कई प्रतिभाशाली और कुसल कारीगर है जो अच्छे खिलोने मनाने में महारत रखते हैं भारत के कुछ खेत्र टॉय क्लस्टर्स यानि खिलोने के केंदर के रूप में भी विक्षित हो रहे हैं जैसे काणाटक के राम नगरम में चन्नापत्ना आंधर प्रदेश के कृष्णा में कौन्डापली तमिल्नावर में तेंजोर असम में धूरी उत्तर प्रदेश का वाला नसी कई ऐसे स्थान है कई नाम गिना सकते हैं आपको जानकर आश्चर होगा कि ग्लोबल टॉइ इंडिस्टी सात लाग करोड रूपियों से भी अधिक की हैं सात लाग करोड रूपियों का इतना बड़ा कारोबार लेकिन भारत का हिस्सा उसमें बहुत कम है अब आप सोचिए कि जिस राष्ट के पास इतनी विरासत हो परंपरा हो विवितता हो युवा आबादी हो क्या खिलोनों के बाजार में उसकी हिस्सेदारी इतनी कम होनी हमें अच्छा लगेगा क्या जी नहीं ये सुनने के बाद आपको भी अच्छा नहीं लगेगा देखे साथ ये टॉय इंडिस्ट्री बहुत व्यापक है ग्रह उद्योग हो छोटे वर लगू उद्योग हो मसमीज हो इसके साथ साथ बड़े उद्योग और नीजी उद्यमी भी इसके दायरे में आते हैं इसे आगे बढ़ाने के लिए देश को मिलकर महनत करनी होगी अब जैसे आंदर पदेश के विज़ा का पटनम में स्रीमान सीवी राजू है उनके गाओं के अती कुपक का टॉइस एक समय में बहुत प्रचलित थे इनकी खासित ये थी कि खिलोने लकडी से बनते थे और दूसरी बात ये कि इन खिलोनों में आपको कहीं कोई एंगल या कौन नहीं मिलता था ये खिलोने हर तरफ से राउंड होते थे इसलिए बच्चों को चोड की भी गुंजाश नहीं होती थी सीवी राजू ने एती कोपक का टॉइस के लिए अब अपने गाओं के कारीदरों के साथ मिलकर एक तरफ से नया मुमेंट शुरू कर दिया है बहतरीन क्वालिटी के एती कोपक का टॉइस बनाकर सीवी राजू ने स्थानिये खिलोनों की खोई हुई गरिमा को वापस ला दिया है खिलोनों के साथ हम दो चीजे कर सकते हैं अपने गवरव शाली अतीत को अपने जीवन में फिर से उतार सकते हैं और अपने स्वाणिम बविश को भी समार सकते हैं मैं अपने स्टार्ट अप मित्रों को हमारे नए उद्दिमयों से कहता हूँ टीम अप फॉर टॉइस आईए मिलकर खिलोने बनाएं अब सभी के लिए लोकल खिलोनों के लिए वोकल होने का समय है आईए हम अपने युवाओं के लिए कुछ नए प्रकार के अच्छी क्वालिटी वारे खिलोने बनाते हैं खिलोना वो हो जिसकी मवजूदगी में बचपन खिले भी खिल खिलाए भी हम ऐसे खिलोने बनाएं जो परियावरण के भी अनुकुल हो साथियों इसी तरह अब कंप्यूटर और स्पार्ट फोन के इस जमाने में कंप्यूटर गेम्स का भी बहुत ट्रेंड है ये गेम्स बच्चे भी खेलते हैं बड़े भी खेलते हैं लेकिन इन में भी जितने गेम्स होते हैं उनकी थिम्स भी अधिकतर बाहर की ही होती है हमारे देश में इतने अइडियाज है इतने कंएप्स हैं بहुत सम्रुद्ध हमारा इतियाथ रहा है कि हां हम उन पर गेम्स बना सकते हैं मैं देश के युवा टालेंट से कहता हूँ आप भारत में भी गेम्स बनाईए और भारत के भी गेम्स बनाईए कहा भी जाता है लेड़ गेम्स बेगिन तो चलो खेल शुनू करते हैं साथियों आत्म निर्भर भारत अभ्यान में वर्चुयल गेम्स हो टॉइज का सेक्टर हो सबने बहुत महत्वपुर्ण भूवी का निभानी है और यह अवसर भी है जब आज से सो वर्स पहले असयोग आंदोलन शुरू हुआ तो गांदी जी ने लिखा था कि असयोग आंदोलन देश वाशियों में आत्म सम्मान और अपनी शक्ति का बोध कराने का एक प्रयास है आज जब हम देश को आत्म निर्भर बनाने का प्रयास कर रहे हैं तो हमें पूरे आत्म इस्वास के स आगे बढ़ना है हर क्षेत्र में देश को आत्म निर्भर बनाना है असयोग आंदोलन के रूप में जो बीज बोया गया था उसे अब आत्म निर्भर भारत के वटवरुक्ष में परिवर्तित करना हम सब का दाइप है मेरे प्यारे देश्वासियों भारतियों के पर भाव हो संवेदना हो तो यह शक्ति असीम बन जाती है इस महने के सुरुवात में देश के युवाओं के सामने एक एप इनोवेशन चैलेंज रखा गया इस आत्म निर्भर भारत एप इनोवेशन चैलेंज में हमारे युवाओं ने बढ़ चड़कर के हिस्सा लिया कर करीब दो तिहाई एप्स टीर टू और टीर थी शहरों के युवाओं ने बनाए हैं यह आत्म निर्भर भारत के लिए देश के भविश के लिए बहुत सुभ संकेत है आत्म निर्भर एप इनोवेशन चैलेंज के रिजर्ट देकर आप जरूर प्रभावित होंगे काफी ज इन एप्स के बारे में जाने और उनसे जुड़े हो सकता है आप भी ऐसा कुछ बनाने के लिए प्रेजित हो जाए इनमें एक एप है कुटू की किड्स लर्निंग एप यह छोटे बच्चों के लिए ऐसा इंट्रक्टिव एप है जिसमें गानों और कहानियों के जरिए बा एक माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफर्म का भी एप है इसका नाम है कुट के डबलो कुट इसमें हम अपनी मात्रुभाशा में टैक्स वीडियो और ओडियो के जरिये अपनी बात रख सकते हैं इंट्रेक कर सकते हैं इसी तरह चिंगारी एप भी युवाओं के बीच काफ भी पॉपिलर हो रहा है एक एप है आस्क सरकार इसमें चैट बोर्ड के जरिये आप इंट्रेक कर सकते हैं और किसी भी सरकारी वोजना के बारे में सही जानकारी हासिल कर सकते हैं वो भी टैक्स और यो और वीडियो तीनों तरीकों से यह आपकी बड़ी मदद कर सकता है एक और एप है step set go, यह fitness एप है, अब कितना चले, कितनी calories बन की, इस सारा हिसाब यह एप रखता है, और आपको fit रहने के लिए motivate भी करता है, मैंने कुछ ही उदार दिये हैं, कई और एप्स ने भी इस challenge को जीता है, कई business apps हैं, games के apps हैं, जैसे is equal to books and expense, जो हो workplace, FTC talent, आप इनके बारे में net पर search करिए, आपको बहुत जानकरी मिलेगी, आप भी आगे आए, कुछ innovate करें, कुछ implement करें, आपके प्रयास, आज के छोटे-छोटे start-ups, कल बड़ी-बड़ी कंपनियों में बदलेंगे, और दुनिया में भारत की पहचान बनेंगे, और आप ये मत भूलिये, कि आज जो दुनिया में बहुत बड़ी-बड़ी कंपनिया नजर आती हैं न, बेबी कभी start-up हुआ करती थी, प्रिये देश्वासियों, हमारे यहां के बच्चे, हमारे विध्यार्थी, अपनी पूरी क्षमता दिखा पाएं, अपना सामर्थ दिखा पाएं, इसमें बहुत बड़ी भूमी का nutrition की भी होती है, पोशन की भी होती है, पूरे देश में सितंबर महने को पोशन माह, nutrition मन्त के रूप में मनाये जाएगा, नेशन और nutrition का बहुत गहरा सबंद होता है, हमारी यहां एक कहावत है, यथा अन्नम तथा मन्नम, यानि जैसा अन्न होता है, वैसा ही हमारा मानसिक और बववदिक विकास भी होता है, एक्सपर्स कहते हैं कि शीशू को घर्व में और बच्वन में जितना अच्छा पोशन मिलता है, उतना अच्छा उसका मानसिक विकास होता है, और वो स्फस्त रहता है, बच्चों के पोशन के लिए भी उतना ही जरूरी है कि मा को भी पूरा पोशन मिले, और portion या nutrition का मतलब क्यों इतना ही नहीं होता कि आप क्या खा रहे हैं, कितना खा रहे हैं, कितनी बार खा रहे हैं, इसका मतलब है आपके शरीर को कितने जरूरी पोशक तत्व, nutrients मिल रहे हैं, आपको आयन, कैल्सम मिल रहे हैं या नहीं, सोडियम मिल रहा है या नहीं, विटामिन्स मिल रहे हैं या नहीं, ये सब nutrition के बहुत important aspects हैं, nutrition के इस आंदुलन में, people participation भी बहुत जरूरी हैं, जन भागीदारी ही इसको सफल करती हैं, पिछले कुछ वर्षों में, इस दिशा में, देश में काफी प्रयास किये गए हैं, खास कर हमारे गावों में इसे, जन भागीदारी से, जन अंदुलन बनाये जा रहा हैं, पोशन सप्ता हो, पोशन मा हो, इनके माद्यम से जादा से जादा जागरूपता पैदा की जा रही हैं, स्कूलों को जोड़ा गया है, बच्चों के लिए प्रतियोगीत आएं हो, उन में एवर्नेस बढ़े, इसके लिए भी लगाता प्रयास जारी हैं, जैसे क्लास में, ए पोशन माहा, नूट्रिशन मन्त के दोरान, माय गौव पॉर्टर पर एक फूर एंड नूट्रिशन क्वीच भी आवजित की जाएगी, और साथ ही एक मिम कंपिडिशन भी होगा, आप खुद पार्टिस्पेट करें, और दूसरों को भी मोटिवेट करें, साथ ही अगर जब वो खुलेगा और आपको जाने का आउसर मिलेगा, तो वहाँ एक उनीक प्रकार का नूट्रिशन पार्क बनाया गया है, खेल खेल में ही नूट्रिशन की शिक्षा, आनन प्रमोत के साथ वहाँ जुरूर देख सकते हैं, साथियों, भारत एक विशाल देश हैं, खान अगलत चीजे पैदा होती है, इसलिए ये बहुत ही महत्वपूर है कि हर क्षेत्र के मौसम, वहाँ के स्थानिय भोजन और वहाँ पैदा होने वाले अन्न, फल, सबजियों के अनुसार, एक पोशक, नूट्रियन रिच डायेट प्रान बने, अब जैसे मिलीट्स, मोटे अ आज, रागी है, ज्वार है, ये बहुत अप्योगी पोशक आहार है, एक भारतिय कृशिकोष तयार किया जा रहा है, इसमें हर एक जिले में क्या-क्या फसल होती है, उनकी नूट्रिशन विल्यू कितनी है, इसकी पूरी जानकारी होगी, ये आप सब के लिए बहुत काम का कोश हो सकता है, आईए, पोशन महा में पौश्टिक खाने और स्वस्त रहने के लिए हम सभी को प्रेरित करें, प्रिये देशवाशियों, बीते दिनों, जब हम अपना स्वतंत्रता दिवस मना रहे थे, तब एक दिल्चस्प खबर पर मेरा ध्यान गया, ये खबर है हमारे सुरक्षावलों के दो जाबाज किरधारों की, एक हैं सोफी और दूसरी विदा, सोफी और विदा इंडियन आर्मी के श्वान है, डॉग्स है, और उन्हें चीफ आफ आर्मी स्टाप कमंडेशन कार्ट से सम्मानित किया गया है, सोफी और विदा को ये सम्मानित इस अपना कर्तव्य बक्खु भी निभाया है, हमारी सेनाओं में, हमारे सुरक्षावलों के पास, ऐसे कितने ही बादूर स्वान है, डॉग्स हैं, जो देश के लिए जीते हैं, और देश के लिए अपना बलिदान भी देते हैं, कितने ही बमधमाकों को, कितने ही आतंकी साजि किसों को रोकने में ऐसे डॉक्स ने बहुत एहम भूमिका निभाई है कुछ समय पहले मुझे देश की सुरुक्षा में डॉक्स की भूमिका के बारे में बहुत विस्तार से जानने के बिला कई किसे भी सुने एक डॉक्स बल्राम ने 2006 में अमर्नात यात्रा के रास्ते में बड़ी मात्रा में गोला बारुत खोज निकाला था 2002 में भावना ने आईडी खोजा था आईडी निकालने के दोरान आतंकियों ने विस्पोट कर दिया और स्वाम शहीद हो गए दो तीन वर्स पहले 36 गड़ के बीजापूर में CRPF का स्निफर डॉक क्रेकर भी आईडी ब्लास्ट में शहीद हो गया था कुछ दिन पहले ही आपने शायद टीवी पर एक बड़ा भाव करने वाला दरश्ट देखा होगा जिसमें बीड पुलीस अपने साथी डॉक रॉकी को पुरे सम्मान के साथ आखरी बिदाई दे रही थी रॉकी ने तिन सो से जादा केसों को सुलजाने में पुलीस की मदद की थी डॉक की डिजास्टर मैनेजमेंट और रिश्क्यू मिस्संस में भी बहुत बड़ी भूमिका होती हैं भारत में तो नेशनल डिजास्टर डिस्पॉंस फोर्स एंडी आरेफ ने ऐसे दरजनों को स्पेशली ट्रेंड किया है तहीं भूकम पाने पर इमारत गिनने पर मलवे में दबे जीवित लोगों को खोज निकालने में ये डॉक्स बहुत एक्सपर्स होते हैं साथ्यों मुझे यह भी बताया रहा कि इंडियन ब्रीड के डॉक्स भी बहुत अच्छे होते हैं आज पलायम कन्नी चिप्पी पर आई और कुमबाई भी बहुत शांदार इंडियन ब्रीड हैं इनको पालने में खर्च भी काफी कमाता है और ये भारतिये माहौल में डले भी होते हैं अब हमारी सुरक्षा एजेंशियों ने भी इन इंडियन ब्रीड के डॉक्स को अपनी सुरक्षा दस्ते में सामिल कर रही हैं पिछले कुछ समय में आर्मी, CISF, NSG ने मुदोल हाउंड डॉक्स को ट्रेन करके डॉक्स को और में सामिल किया है CRPF ने कुम्बाई डॉक्स को सामिल किया है इंडियन काउंसिल आफ अगरिकल्चर रिसर्च भी भारतियन नस्लके डॉक्स पर रिसर्च कर रही है मकसद यही है कि इंडियन ब्रीड को और बहतर बनाया जा सके और उपयोगी बनाया जा सके आप इंटरनेट पर इनके नाम सर्च करिए, इनके बारे में जानिए, आप इनकी खुबसूरती, इनकी क्वालिटी देखकर हरान हो जाएंगे अगली बार जब भी आप डॉग पालने की सोचें, आप जरूर इन में से ही किसी इनियन ब्रीड के डॉग को घर लाए आत्म निरभर भारत जब जन मन का मंत्र बनी रहा है, तो कोई भी खेत्र इससे पीछे कैसे छूट सकता है मेरे प्रिया देश्वासियों, कुछ दिनों बाद 5 सितंबर को हम सिख्षक तिवस मनाएंगे हम सब जब अपने जीवन की सफलताओं को, अपनी जीवन यात्रा को देखते हैं, तो हमें अपने किसी ने किसी सिख्षक की याद अवश्याती है तेजी से बदलते हुए समय और कॉरोना के संकट काल में हमारे शिख्षकों के सामने भी समय के साथ बदलाव की एक चुनवती रगती है मुझे खुशी है कि हमारे शिख्षकों ने इस चुनवती को नकेवल स्विकार किया, बलकि उसे अवसर में बदल भी दिया है पढ़ाई में तक्रीका जादा से जादा उप्योग कैसे हो, नए तरीकों को कैसे अपनाए, छात्रों को मदद कैसे करे यह हमारे शिख्षकों ने सहजता से अपनाया है और अपने स्टूडन्स को भी सिखाया है आज देश में हर जगह कुछन कुछ इनोवेशन हो रहे हैं, सिख्षक और छात्रों मिलकर कुछ नया कर रहे हैं मुझे वरोसा है, जिस तरह देश में राश्ट्रे सिख्षानिति के जरिये एक बड़ा बडला होने जा रहा है हमारे सिख्षक इसका बिलाब छात्रों तक पहुँचाने में एहम भूमी का निभाएंगे साथियों और विशेशकर मेरे सिख्षक साथियों वर्थ 2022 में हमारा देश स्वतंत्रता के 75 वर्ष का परव मनाएगा स्वतंत्रता के पहले अनेग वर्षों तक हमारे देश में आज़ादी का जंग उसका एक लंबा इतिहास रहा है इस दोरान देश का कोई कौना ऐसा नहीं था जहां आज़ादी के मतवालों ने अपने प्राण निशावर न किये हो अपना सर्वस्व त्याग न दिया हो ये बहुत आवशक है कि हमारी आज की विड़ी हमारे विद्यारती आज़ादी की जंग हमारे देश के नायकों से परिचीत रहे उसे उतना ही मैसूस करे अपने जीले से अपने ख्षेत्रे में आज़ादी के अंदोरन के समय क्या कोन कितने समय तक देश के लिए जेल में रहा ये बाते हमारे विद्यारती जानेंगे तो उनके व्यक्तितव में भी इसका प्रभाव दिखेगा इसके लिए बहुत से काम किये जा सकते हैं जिसमें हमारे सिक्षकों का बड़ा दाइत्व है जैसे आप जिस जिले में हैं वह वहां सताब्दियों तक जो आजादी का जंग चला उन आजादी के जंग में वहां कोई घटना है गटी है क्या इसे लेकर विद्यारतीयों से रिसर्च किरवाई जा सकती हैं उसे स्कूल के हस्त लिखीत अंके के रुप में तैयार किया जा सकता हैं आपके शेहर में स्वतन कि आंत्रता अंधोलं से जुड़ा को इस्थान हो चात्र चात्राओं को वहा ले जा सकते हैं। आपके प्रयास देश के हजारों लाखों अनसंग हिरोज को सामने लाएंगे जो देश के लिए जीए जो देश के लिए खब गए जिनके नाम समय के साथ विश्वरत हो गए ऐसे महान व्यक्तित्वाँ को अगर हम सामने लाएंगे आज़ादी के 75 वर्ष में उन्हें याद करेंगे तो उनको सच्ची सरधाजली होगी और जब 5 सितंबर को सिक्षक दिवस मना रहे हैं तब मैं मेरे सिक्षक साथियों से जुरूर आगरह करूँगा कि वे इसके लिए एक माहूल बनाएं सब को जोड़े और सम मिलकर के जुट जाएं मेरे प्रिये देशवासियों देश आज जिस विकास यात्रा पर चल रहा है इसकी सफलता सुखत तभी होगी जब हर एक देशवासी इसमें शामिल हो इस यात्रा का यात्री हो इस पत का पतीक हो इसलिए ये जरूरी है कि हर एक देशवासी स्वस्त रहे सुखी रहे और हम मिलकर के कोरोना को पुरी तरह से हराएं कोरोना तभी हरेगा जब आप सुरक्षित रहेंगे जब आप दोगज की दुरी मास्क जरूरी इस संगल्प का पुरी तरह से पालन करेंगे आप सब स्वस्त रहिए सुखी रहिए इनी सुख कामनाओं के साथ अगली मन की बात में फिर मिलेंगे बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार झालन के झालन के बात में बात में बात मेंगे बात में आप सुखी रहें दोगज के दिए कि रहेंगे कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो कर दो संगीत के दुनिया में भारती शास्त्री संगीत की विशेश महत्ता है रवींद्र नाची को शुरू से ही ऐसा महाल मिला जिसमें शास्त्री गायन के स्वर्गूजा करते थे उसी महाल में वो बड़े हुए इसलिए स्वभाविक था उन पर शास्त्री गीत संगीत का काफी असर पड़ा शुरू के दिनों में कवी ने शास्त्री गीतों को तोड़कर नए गीतों की रचना की थी ने सरे मागर रे मापने दो